हेलो गई स्वागत आपका मेरे मिनी व्लॉग में और आज है डे थ्री इन गोवा तो हम लोग सुबह ब्रिक्फस्ट के लिए चले गए एक्चुली सुबह नहीं आफ्टरनून हो गया था क्योंकि यह लोग लेट उठे थे हम तो जल्दे उठ गए थे हमने ओडर किया है यहा आद में उन्होंने फिल्टर वाली कॉफी ओडर करी और बस यहां से निकल लिये थे दिन का टाइम धया राजना काफी ज्यादा तेज धूप थी उसके बाद सीधा आ गए थे रूम में हम लोग चावी साथ में लेके तो क्लीनिंग नहीं हो पाई तो हमने क्लीनिंग वाले है वो ले ली है और बस उसके बाद फिर हम लोग रैडी होके यानि कि नहाए तो नहीं वैसे ही क्योंकि बीच पे जाके भी वैसा ही हो जाना है तो आज हम लोग नहीं नहीं बिना नहीं निकल लिये हैं और ये देखिए रास्ता देखें यहां का गाईज कितना प्यारा है आज हम थोड़ा दूर वाले बीच पे जा रहे हैं मिरोजिम बीच पे यह देखें यहां की वाइब एक्चुली इसको रॉशियन बीच भी बोलते हैं इस पे जादा तर यानि के 95% आपको रॉशियन ही रॉशियन देखने को मिलेंगे मतलब इंडियन तो बिलकुल ही कम बा और बस अब हम जा रहे हैं खाने के लिए चारो रैडी हो गए हैं और चारो ने कुछ-कुछ ऐसा-सा डाला है हम लोगोंने और बस निकल लिये थे और जहां पे खाने जा रहे थे वो भी कोई डैली यहां पे हमारे गाड़े में पेट्रिल खितम हो गय था पैट्रोल भरव यह था तितली रेस्टोरेंट करके यहां पर गई यहां पर हम गए अंदर बैठे वाई बच्छी लगी बटी यहां पर कुछ खाने का नहीं था सिर्फ दाल और रोटी उसके लावा वैज में कुछ भी नहीं था भूख बहुत ज्यादा तेसी तो मैंने आइस्क्रीम लेली थ फिर आदे गंटे बाद हम ट्राइवल करके आए और फाइनली हम लोग अपने कानहा पे ही पहुच गया है कानहा वैज रेस्टोरेंट पर यहां पर थोड़ा देसी सा मिलता और थोड़ा ना नॉर्मल सा मिलता ना जादा स्पाइसी ना वैसा तो हमने सोचा फाइनली यहीं नंगड वर्सिज साहुकार जो कि बहुत ही जवरदस्त गाना अगर आप लोगों नहीं देखा तो मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाके जरूर चेक करना जब आप ये वीडियो देखे को तब तक इस गाने का ओडियो भी आ चुका होगा पोस्टर भी रिलिज हो गया